Hello student, welcome back to our YouTube channel. मैं पवित्र आर्य स्वागत करता हूं आपकी अपनी क्लास vidhya classes में। जैसे कि आपको पता है, मैंने भूगोल पढ़ाना स्टार्ट कर दिया है, केवल यूपी पुलिस कांस्टेबल और जीडी के लिए, इवन अदर एग्जाम्स में भी काम आएगा ही, है ना। तो कल मैंने आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया था कि भूगोल है क्या, महाद्वीप और महासागर के बारे में। आज महाद्वीप और महा-, महासागरों के बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैक्ट हम लोग जानेंगे। तो बिना देरी किए फटाफट सेशन स्टार्ट करते हैं भाई। सबसे पहले देखिए महाद्वीप होते क्या हैं। तो महाद्वीप किसे कहते हैं? समुद्र तल के ऊपर उठे पृथ्वी के विशाल भूभाग को महाद्वीप कहा जाता है। ठीक है साहब, तो महाद्वीप क्या होते हैं अब आप इस बात से परि-, पर, आप भलीभांति परिचित हो गए। ये क्वेश्चन नहीं आएगा महाद्वीप कहते किसे हैं, <clears throat> क्वेश्चन आएगा यहाँ से कि महाद्वीप के प्रकार कितने हैं। तो कल ही मैंने आपको बताया था कि भैया सात प्रकार होते हैं। कौन कौन से? एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप। ठीक है जी। और इनसे रिलेटेड आपने बहुत सारे क्वेश्चंस भी करे थे, किए थे कि नहीं किए थे? हाँ जी किए थे, झूठ थोड़ी बोल देंगे, जब किए थे तो किए थे, है ना भैया। चलिए, सभी महाद्वीप उत्तरी गोलार्ध एवं दक्षिणी गोला-, गोलार्ध के रूप में विभक्त हैं। ये बात मैंने आपको कल बताई थी, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध वाली। जिसने वीडियो देखी होगी ना पिछली वाली, उसको ये बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। गोलार्ध क्या होता है? गोलार्ध होता है भैया आधा गोला, गोले का आधा भाग। ठीक है जी। तो गोलार्ध पृथ्वी के मानचित्र के ऐसे दो हिस्से हैं जो भूमध्य रेखा द्वारा उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में विभक्त किए जाते हैं। उत्तरी मतलब ऊपर वाला, दक्षिणी मतलब नीचे वाला। ठीक है जी। ठंड बहुत है भैया, हाथ वाथ तापते रहो अपने अपने। उत्तरी गोलार्ध के महाद्वीप कौन से हैं, ये बात कल भी बताई गई थी, आज रिवाइज करा रहा हूँ बस। तो एशिया, यूरोप और उत्तर अमेरिका। अगर आपको मानचित्र का ज्ञान है तो ईजिली आप इसको टैकल कर पा रहे होंगे, I hope so. दक्षिणी गोलार्ध के महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया एवं अंटार्कटिका हो जाते हैं। पॉइंट देखिए इसमें, दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका दोनों गोलार्ध में स्थित हैं। दोनों गोलार्ध मतलब मैंने कल ही बताया था आपको, अफ्रीका है एक आपका जहाँ से तीनों रेखाएं गुजरती हैं, और दक्षिण अमेरिका, ये दोनों गोलार्ध में आते हैं, थोड़ा भाग उत्तर में और थोड़ा भाग दक्षिण में। क्लियर है इतनी बात? चलिए भाई आगे चलते हैं। ये रहे आपके एशिया के, आपके सॉरी वर्ल्ड के सात महाद्वीप। ठीक है जी। सबसे बड़ा एशिया, उसके बाद बोलो भाई अफ्रीका, फिर उत्तर अमेरिका, फिर दक्षिण अमेरिका, फिर अंटार्कटिका, फिर यूरोप, फिर ऑस्ट्रेलिया। अरे हमारे सर जी हमें समझ आया। लो जी अब देखो तो फिर पहले नंबर पर बोलो भाई, अब तो बोल दो, पहले नंबर पर कौन? इस पे कौन सा कलर चलेगा भाई, पीला देख लेते हैं। पहले नंबर पर, इस पे तो कुछ भी नहीं चल रहा।
एक सेकेंड, हाँ जी, पहले नंबर पर ये रहा हमारा एशिया, दूसरे पर अफ्रीका, तीसरे पर नॉर्थ अमेरिका, चौथे पर साउथ अमेरिका, पांचवें पर अंटार्कटिका और सातवें पर आपका ऑस्ट्रेलिया। क्लियर है भाई? इतनी समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, आगे चलें, चलो चलते हैं। ये रहा आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से महाद्वीपों का क्रम, जो कि मैंने अभी आपको बताया ही है, वो मैंने क्रम में यहाँ पर लिख दिया है, है ना। आराम से वीडियो पॉज करके पढ़ो। आगे चलते हैं। अब आता है महासागर और सागर। तो आज केवल महासागर पर बात करूंगा भाई, सागरों पर अगले वीडियो में बात कर लेंगे, बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, आपसे ना सुनी जाएगी, ठीक है। तो पांच महासागर हमारे कौन कौन से हैं आप जानते ही हैं। कौन कौन से हैं भैया? प्रशांत महासागर, फिर अटलांटिक, फिर हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिका महासागर। महासागर हमारे पूरे भाग का इकहत्तर परसेंट भाग घेरे हुए हैं, है ना। ये बात कल भी बताई थी मैंने आपको, सेवेंटी पॉइंट नाइन समथिंग और approximately seventy one percent. Yes, very good. अब आता है आपका ये रहा कि इनकी स्थिति कहाँ कहाँ पर है। तो स्थिति आप देखोगे तो प्रशांत महासागर देखिए, ये रहा यहाँ भी और ये रहा यहाँ भी, क्योंकि भैया अर्थ गोल है। क्या है? अर्थ गोल है, इसलिए तो भूगोल कहा गया है। तो आप देख पाओगे यहाँ भी है प्रशांत महासागर, पीछे से घूम के जाओ तो यहाँ भी पड़ेगा। क्लियर है इतनी बात? फिर इन दोनों के बीच में अटलांटिक महासागर, ठीक है जी। अटलांटिक महासागर देखिए कहाँ कहाँ पर है, आपका अमेरिका और अफ्रीका के बीच में। इतना भी ध्यान रहेगा ना, बहुत सारे क्वेश्चन टैकल कर जाओगे आप। इसके बाद आता है आपका हिंद महासागर। हिंद महासागर किस किस के बीच में है भाई? हिंद महासागर आपका अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच वाले भाग में है, और साथ ही हमारे भारत को भी जोड़ रहा है, ठीक है। यानी कि कह दे तो हमारा भारत, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया तीनों के बीच में है आपका हिंद महासागर। क्लियर है भाई इतनी बात? लास्ट में आता है आपका ऊपर आर्कटिक महासागर, यहाँ बहुत ठंड है, ठीक है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल हो जाता है हमारा दक्षिण महासागर, ठीक है जी। कंटेंट आप देखिए बहुत ही तरीके से बनाया गया आपके लिए, अच्छा लगे तो शेयर कीजिए भाई। अब बात करते हैं किसकी, प्रशांत महासागर की। बहुत ज़्यादा बड़ा महासागर है, ठीक है जी। मैरियाना गर्त, बैरन द्वीप, ये सब यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो विश्व का सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर प्रशांत महासागर है। इसी महासागर में रिंग ऑफ फायर लिखिए जी, मिल गया, रिंग ऑफ फायर का जाता है। रिंग ऑफ फायर क्या होता है? अग्नि वलय। अग्नि वलय कहाँ बनेगी? जहाँ पर अग्नि होगी। अग्नि कहाँ पर होगी? जहाँ ज्वालामुखी होंगे, है ना। तो प्रशांत महासागर के चारों ओर फैला ज्वालामुखी व भूकंपीय क्षेत्र रिंग ऑफ फायर कहलाता है। इसी क्षेत्र में विश्व के 75% से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट लाइन है भैया, देखो कितने पाए जा रहे हैं, 75 से अधिक।
ठीक है जी, 75% से अधिक ज्वालामुखी कहाँ पर है? केवल प्रशांत महासागर के आसपास है। तो प्रशांत महासागर का सब का सबसे गहरा स्थान जो है वो मैरियाना ट्रेंच गर्त कहलाता है, मैंने अभी आपको बताया था। और विश्व का सबसे गहरा महासागरीय स्थान मैरियाना खाई ही है, इसे चैलेंजर गर्त के नाम से भी जाना जाता है, जो कि ये रहा भैया, ये दिख रहा है आपको। क्लियर है भाई इतनी बात समझ में आ रही है? Very good. प्रशांत महासागर में ही ऑस्ट्रेलिया के पूर्व की ओर क्वींसलैंड के तट पर ग्रेटर ग्रेट बैरियर रीफ है। मैंने कल भी आपको बताया था ग्रेट बैरियर रीफ क्या होती है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तट पर प्रवाल भित्तियाँ मतलब मूंगे की चट्टानें पाई जाती हैं, जिसे ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये, ये प्रवाल भित्ति है, हिंदी में कहा जाता है इसे। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति मतलब मूंगे की दीवार है, मतलब जो आपका ऑस्ट्रेलिया है ना, इसके इस साइड पर ये जो आप देख पा रहे हो ये, इसे प्रवाल भित्ति कहते हैं। ठीक है, जैसा आपकी वो नहीं होती कवक और शैवाल, इसी प्रकार से आपको देखने को मिल जाएंगी, है ना। कवक शैवाल क्या होता है, जिनने मुझसे साइंस पढ़ी हुई उसे अच्छे से पता होगा भाई। ठीक है, कोई बात नहीं, पढ़ाऊंगा साइंस भी, टेंशन ना लो। ये कोरल रीफ समुद्र के भीतर स्थित जीवों द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती हैं। First of most of the important question is, ये जो कोरल रीफ है किससे बनी होती हैं? कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती हैं, जिसमें कई प्रकार की मछलियाँ, सख्त मूंगे, शार्क, समुद्री कछुए और समुद्री स्तनधारी जीव निवास करते हैं। क्योंकि भाई कैल्शियम कार्बोनेट से बनी हुई है तो ईजिली खा लेते हैं। नहीं, आपने मछली का नाम सुना होगा पत्थर चटा, ठीक है, जब आप उसे काटोगे ना भाई तो उसके अंदर से पत्थर निकलेंगे। वो पत्थर किसके, पत्थर किसके होते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट के ही होते हैं, यानी इसी क्षेत्र में आपको वो चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ठीक है जी, चलिए भाई अगले बार चलें। अगला आता है आपका अटलांटिक महासागर, इसे अंध महासागर के नाम से भी जाना जाता है भाई। चलो एक क्वेश्चन क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा है, अभी पढ़ा आपने। अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा स्थान प्यूर्टो रिको गर्त है, है ना। ये पॉइंट क्वेश्चन ध्यान रखना, प्यूर्टो रिको गर्त कहाँ पर मिलेगा आपको? अटलांटिक महासागर मिलने वाला है। इस महासागर के उत्तर की ओर शांत एवं स्थिर जल का क्षेत्र है, जिसे सारगैसो सागर भी कहा जाता है। कहाँ पर मिलेगा भाई? यहाँ मिलेगा, ये रहा। ठीक है जी, सारगैसो सागर चारों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, इसलिए इसका कोई तट नहीं है। यहाँ पर कोई तट आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट भी नहीं है इतना। सारगैसम घास का एक विशेष प्रकार की समुद्री वनस्पति होती है, जिसके लिए ये काफ़ी प्रसिद्ध है, है ना। समुद्री वनस्पति यहाँ पर एक आपको देखने को मिल जाएगी। बरमूडा ट्रायंगल सुना है, इसके ऊपर से कोई एरोप्लेन नहीं निकल सकता, क्योंकि इसका ग्रेविटी ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, जिस यानी ग्रेविटी इसमें बहुत ज़्यादा है। अटलांटिक महासागर में स्थित एक क्षेत्र है जहां खतरनाक हवाओं के चलने से कई सारे पानी के जहाज और हवाई जहाज लापता हो जाते हैं। देखो भैया सही कह रहा हूँ मैं। इसे डेविल्स ट्रायंगल के नाम से भी जाना जाता है। ये इस बात के बारे में सभी को पता होगा I think, है ना।
हिंद महासागर आइए भाई, लोकेशन कहाँ है? एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। दिख गया। हिंद महासागर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है, जो दक्षिणी एशिया, अफ्रीका और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के बीच स्थित है। हिंद महासागर का सबसे गहरा स्थान सुंडा गर्त है, जिसे पहले जावा गर्त के नाम से जाना जाता था। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, बढ़िया क्वेश्चन है सारे। आर्कटिक महासागर पे आओ भाई, तो दुनिया का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर है, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। भाई आप कहोगे आर्कटिक को क्यों ले रहे हो, क्योंकि क्वेश्चन इससे बन जाते हैं भैया। उत्तरी ध्रुव के आसपास है, ठीक है जी। इसे ही छिपता हुआ महासागर कहते हैं। छिपता हुआ क्यों? क्योंकि दिखता ही नहीं है ना भाई, दिख रहा कहीं से ऊपर की तरफ, ऊपर की साइड नहीं दिख रहा होगा। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे पहले आपका प्रशांत महासागर हो गया, फिर अटलांटिक, फिर हिंद महासागर, फिर आर्कटिक महासागर, ठीक है जी। और गहराई के हिसाब से देखा जाए तो प्रशांत महासागर यहाँ भी टॉप पर है, अटलांटिक यहाँ भी टॉप पर है, हिंद यहाँ भी टॉप पर है, आर्कटिक यहाँ भी टॉप पर है। दोनों प्रकार देख लो, सेम ही है, मजा आ गया। ठीक है साहब, ये थी आपकी क्लास। कल की जो स्लाइड है उसका आपको दर्शन करा दूँ। कल हम लोग जो इंटरनल सागर आते हैं, आज तो महासागर हो गए, उनके बारे में अध्ययन करेंगे। ठीक है, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। लाइक शेयर करना आपके हाथ में है। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।